नमस्कार दोस्तों, welcome to our one day exam class. देखिए CTET 2019 आपका 7 जुलाई 2019 को संपन्न हो चुका है। सुबह की मीटिंग आपका प्राथमिक का पेपर संपन्न हुआ है, शाम की मीटिंग आपका उच्च प्राथमिक का पेपर आया है। हम आपको आर सीरीज का सुबह की मीटिंग मतलब कि प्राथमिक लेवल का आपको मैथ का पूरा का पूरा सोल्यूशन कराया जा रहा है। धीरे धीरे आपको रात तक पूरा सोल्यूशन आपको मिल जाएगा सभी पार्टों का। जो मित्र मेरे चैनल के माध्यम से नए आए हो, क्या कीजिए, देखिए आपको वीडियो चल रहा होगा, उसके नीचे अगर आप जाकर के देखेंगे यहाँ पर आपको लाल रंग का सब्सक्राइब का बटन दिख रहा होगा, इसको दबाकर लाल से काला कर दीजिएगा। बगल में लगे नोटिफिकेशन बेल को दबाइएगा ताकि पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। चलिए आज के हम लोग पहले प्रश्न की शुरुआत करते हैं। ये देखिए हमारी प्राथमिक लेवल का गणित का पेपर है, 30 क्वेश्चन इसमें आपको होंगे। धीरे धीरे आपको सारे पार्ट दिए जाएंगे। हमारा प्रयास है आपको सही सही आंसर देने का प्रयास करेंगे हम आप। इकतीस नंबर क्वेश्चन है, एक अध्यापक कक्षा चार के छात्रों को निम्नलिखित कार्य देता है, 25 टाइलों को आपको वर्गाकार समूह में आपको लगाना है, तो कौन सी गणितीय कौशल को आपको देखा जाएगा इसमें से? ये क्वेश्चन आपका आया था। इसका सही ऑप्शन चौथा ऑप्शन है क्षेत्रफल, गुणनखंड और परिमाप देख सकते हैं आप। गुणनखंड इसमें इसलिए शामिल किया जाएगा क्योंकि आपको संभव जो आकृति बनानी है, इस 25 आकृतियों को आप कैसे कैसे गुणनखंडों से आप बनाएंगे कि आयताकार समूह बने, और आयत बनेगा तो उसका क्षेत्रफल और परिमाप तो निकलेगा ही। इसका ऑप्शन सही है चौथा ऑप्शन। चलिए बत्तीस नंबर क्वेश्चन था, पियाजे के प्रस्ताव के अनुसार माप में विभिन्न भौतिक राशियों के संरक्षण की योग्यता के विषय में सही कथन को आपको पहचानना है। इसका सही ऑप्शन आपका है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। इसका तीसरा ऑप्शन सही है, भार के संरक्षण की समझ जो हमारी है आयतन के संरक्षण से पहले आती है। इसका तीसरा ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, वान हेले के स्तर जिस विकास अवस्थाओं को संकेत करते हैं वो क्या है? ये तो सिंपल सा प्रश्न था, ज्यामितीय चिंतन, वान हेले का ज्यामितीय चिंतन का आपका सिद्धांत है, बिल्कुल सही ऑप्शन है। 99% अगर क्वेश्चन का आंसर सही दिए जाएंगे, फिर भी अगर आपको डाउट होता है तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं। चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, गणित प्रश्न कौशल का कौन सा तरीका है? चार ऑप्शन दिए गए, विवेचन करना, चर का प्रयोग करना। तो यहां पर आप देख सकते हैं ये पहला ही ऑप्शन आपका सही है, विवेचन करना, चर का प्रयोग करना और प्रतिरूप देखना, रीजनिंग यूजिंग वेरिएबल और लुक फॉर एक पैटर्न, यही आपका गणित का अच्छा तरीका है। बाकी आप देखेंगे यहाँ पर ड्राइंग लिखा गया है, तो ड्राइंग हर जगह नहीं आपका यूज होती है मैथ में, तो जहां पर यूज होती है वहीं पर करेंगे, लेकिन आपका यहाँ पर कंठस्थ करना तो मैथ में होता ही नहीं है। सिर्फ एक ऑप्शन आपका बच रहा है, वो भी आपका पहला ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पैंतीस नंबर क्वेश्चन है। यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया दो दशमलव वाली संख्याओं के गुणन जैसे कि point three multiply point two को ये लिखा जाता है, तो ये शिक्षण का कौन सा अधिगम है? आपसे अधिगम पूछा गया है, तो ये आपका जो है टेलर का गिनतारा का अधिगम है। याद रखिएगा आप लोग, इसके मदद से आप लोग समझाने में आपको उचित साधन के रूप में आपको प्रयोग कर सकते हैं टेलर का गिनतारा।
छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, आपके जो आपकी पाठचर्या आई है एनसीएफ 2005 के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों का गणित का पाठ्यक्रम कैसा है? तो इसका आपका सही आंसर जो हमारा है, ये तीसरा ऑप्शन सही है। छात्रों के प्रतिदिन के अनुभवों से संबंधित होना चाहिए। गणित अगर हम किसी को सिखा रहे हैं तो जब तक उसके जीवन के अनुभव नहीं लेंगे ना तो गणित सीख नहीं पाएगा। चलिए, अगला क्वेश्चन हमारा सैंतीस नंबर है। गणितीय अध्यापन को प्रभावी बनाने के लिए निम्नलिखित निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता नहीं है? बताइए कौन सी विशेषता नहीं है? चार ऑप्शन यहाँ पर आपको दिए गए हैं, आप लोग चूज़ करने का प्रयास कीजिए। इसका सही ऑप्शन आपका है छात्रों की त्रुटियों के प्रतिरूपों पर केंद्रित होना, ये एक विशेषता नहीं है। अध्यापन में आपको देखिए, त्रुटियाँ तो बालक करता ही है, उस पर केंद्रित नहीं होना है, आपको सभी चीजें आपको सिखानी है। तो एक ये गलत हो सकता है, आपको गलतियाँ तो देखनी है लेकिन केंद्रित बिल्कुल से नहीं हो जाना है। चलिए अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक स्तर पर गणित अधिगम का मूल्यांकन करने के लिए कौन सी योजना प्रभावशाली नहीं है? ध्यान रखिएगा, अब की बार क्या किया हुआ है, नहीं कि नीचे डॉट लगा दिया गया है ताकि आप समझ सकें कि आपसे नहीं पूछा जा रहा है कि हाँ पूछा जा रहा है। चार ऑप्शन है, इसका सही ऑप्शन हमारा पहला ऑप्शन है, ऐसे कार्यों की अभि अभिकल्पना की जाए जिसमें एक से अधिक स्तर के उत्तर प्राप्त हो सकते हैं। देखिए गणित हमारा ऐसा विषय है जो आप कहीं किसी भी प्रकार से लगाएँगे ना तो उत्तर एक ही आएगा, लेकिन यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, एक से अधिक स्तर के उत्तर प्राप्त होंगे, तो ये हमारे हिसाब से आपका गलत होना चाहिए, जो आपसे गलत पूछा गया है, तो ये आपका ए ऑप्शन सही होगा। किसी प्रश्न में अगर आपको डाउट होता है, आपको लगता है इसका आंसर ये से ये हो सकता था, तो आप कमेंट बॉक्स में कह सकते हैं, हम देखेंगे कि आप अपना आंसर किस प्रकार से एक्सप्लेन किए हैं। चलिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन है। अब धीरे धीरे आपके जो है आपके कैलकुलेशन वाले सवाल स्टार्ट हो रहे हैं। यहाँ पर से स्टार्ट हुआ है अठारह सही तीन बटे चार में कितने चतुर्थांश हैं, मतलब कि कितने क्वार्टर्स हैं बताइए। देखिए सिंपल सा है, अठारह चौक बहत्तर तीन पचहत्तर बटे चार, मतलब पचहत्तर का चार क्वार्टर आपको प्राप्त होंगे, पचहत्तर के क्वार्टर आपको एक प्राप्त होंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पचहत्तर इसका सही ऑप्शन होगा, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है। अगला प्रश्न है, एक स्कूल में आधे छात्र बैडमिंटन खेलते हैं और एक बटे चार छात्र वॉलीबॉल खेलते हैं, एक बटे आठ टेनिस, एक बटे सोलह शतरंज। तो देखिए सीधा सीधा है, यहीं से आप ढूंढ लीजिए वॉलीबॉल खेलने वालों की संख्या यहाँ पर आपको 160 दी गई है। और वॉलीबॉल कितने खेलते हैं यहाँ पर आपको दिया गया है एक बटे चार जो है हमारे वॉलीबॉल खेलते हैं, तो एक बटे चार बराबर हो जाएगा 160 के। तो पूरे हमारे छात्रों की संख्या जो निकल कर आएगी सोलह चौका चौंसठ, चार सौ साठ हमारे टोटल आपके स्कूल के छात्रों की संख्या निकल कर चली आएगी। अब आपसे क्या पूछा जा रहा है, शतरंज कितने लोग खेलते हैं? शतरंज कहां पर लिखा गया? शतरंज एक बटे सोलह खेलते हैं, तो 460 पूरे हमारे विद्यार्थी हैं, 16 से भाग दे देंगे तो सोलह चौका चौंसठ, चालीस इसका सही आंसर आ जाएगा। सिंपल सा सवाल था, तीसरा ऑप्शन सही होगा चालीस, बिल्कुल सही है इसका आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा प्रयास है आपको ज़्यादा ज़्यादा समझाने का प्रयास करेंगे। दीपा एक डाकघर में पत्र और पार्सल डाक टिकट से भेजने के लिए जाती है। डाक की दरें आपको निम्न प्रकार से दी गई हैं, ध्यान रखिएगा यहाँ पर आप पढ़िए इसको, यहाँ पर क्या कहा गया है। दीपा दो पार्सल जो है 250 ग्राम का और 300 ग्राम का भार के और दो पत्र आपके दो बीस ग्राम के और 35 ग्राम के भेजना चाहती है, आपको टोटल शुल्क निकालना है। इसको क्वेश्चन का आपको ध्यान से पकड़ा पढ़ना था, ज़्यादा कुछ था नहीं इसमें।
देखिए यहाँ पर कहा गया पार्सल क्रमशः 250 ग्राम के और 300 ग्राम के हैं। पार्सल के भार के लिए जो रुपए लिखा गया 50 ग्राम या उससे कम के लिए पाँच रुपए लगेगा। ठीक है, आप देखिए यहाँ पर कहा गया अतिरिक्त जो 50 ग्राम भार होगा उसके लिए तीन रुपए लगेगा। देखिए 250 ग्राम है 50 जो शुरुआत का होगा उसके लिए आपको पाँच रुपए लगेगा, यहाँ पर कहा गया है। और अब इससे जितना जितना 50 आदि अधिक होता जाएगा उसके लिए तीन तीन रुपए लगेगा। अब देखिए ढाई सौ इसमें ढाई सौ में से 50 निकल गया, अब बच्चा 200, 200 के 50 50 से खंड करेंगे तो चार आएँगे, तो चार तीन बारह रुपए और लगेंगे, ढाई सौ वाले में बारह रुपए और लगेंगे। यहाँ पर लिखा गया अतिरिक्त 50 ग्राम के लिए तीन और लगेंगे, तो आपके 200 में चार आपके 50 ग्राम आएँगे, तो आपको तीन चौको बारह रुपए और देने पड़ेंगे, तो ये आपका सत्रह आ जाएगा, बारह पाँच सत्रह। पहले पार्सल से आपका सत्रह आ गया। चलिए दूसरे पार्सल निकालते हैं 300 ग्राम से, पहले 50 पर आपको पाँच रुपए लग रहा है, तो पहले 50 पर पाँच रुपए लगेगा इसमें। अब अब ढाई ढाई सौ के ढाई सौ बचेगा, इसमें से पचास निकल गया, ढाई सौ बचा। अब ढाई सौ के कितने खंड बन सकते हैं, पांच खंड बनेंगे, तो पाँच तेई पंद्रह, तीन रुपए जो लग रहा है ना एक्स्ट्रा हर बार, तो पाँच तेई पंद्रह, इसके बीस हो गए, सत्रह और बीस मिलाकर के टोटल पार्सल का भेजने का खर्च आएगा तो कितना आ जाएगा, सैंतीस आ जाएगा। ठीक है, सैंतीस याद रखिएगा, पहले का पार्सल का आ गया। अब हम लोग क्या निकालेंगे, अब हम लोग को निकालना है भार का, जो हमें निकालना है पत्र का निकालना है। पत्र जो है आप देख सकते हैं 20 ग्राम, 20 ग्राम और 35 ग्राम के दो पत्र आपके भेज रहे हैं। 20 ग्राम या उससे कम में पाँच रुपए, देखिए पहले वाले में पाँच रुपए लगे क्योंकि ये 20 ग्राम का है, दूसरा वाले का वेट ज़्यादा है 35 ग्राम है, इसलिए जो हमारा है पहले का तो पाँच लगेगा और, और दूसरे का जो 15 ग्राम एक्स्ट्रा है उसका दो रुपए लगेगा। तो ये आप देख सकते हैं पहले में पाँच लगा, दूसरे में पाँच दो सात लगा, सात पाँच बारह रुपए जो हमारे लगे हैं वो आपके पत्र भेजने में लगे, सैंतीस रुपए आपके जो है पार्सल भेजने में लगे, बारह रुपए आपके पत्र भेजने में लगे हैं, तो टोटल हमारा उनचास रुपए इसका सही आंसर आ जाएगा। बिल्कुल सही है इसका उनचास आंसर। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, दो तीन चार छः सात आठ को रिक्त स्थानों में आपको भरना है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं और यहाँ पर लिखा गया योग करने पर अधिकतम संख्या कौन सी प्राप्त होगी। चलिए इसको आप किस प्रकार से भरना पड़ेगा, सबसे ज्यादा आपको अगर संख्या चाहिए तो पहले आपको आठ लिखना होगा, सबसे बड़ी संख्या, उसके नीचे जो छोटी संख्या लिखेंगे तभी जोड़ने पर जो बड़ी संख्या प्राप्त हो जाएगी। इसके बाद हम लिखेंगे छह लिखेंगे और ये तीन लिखेंगे, यहाँ पर चार लिख दीजिए, यहाँ पर दो। इसी प्रकार से आपको इधर आपको इस साइड छोटी लिखनी पड़ेगी, इस साइड बड़ी लिखनी पड़ेगी। आप जोड़ लीजिए पूरी संख्या को, यहाँ पर क्या आ जाएगा पाँच छः चार दस और सात सात चौदह पंद्रह सोलह आ जाएगा, सोलह सौ पाँच रुपये इसका जो होगा अधिकतम आप लिख सकते हैं इन संख्याओं से बना करके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है, दिल्ली चेन्नई राजधानी गाड़ी जो हमारी है, रेलवे समय सारणी को पढ़ना है, आपको बताना है चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन कौन सा है। बस कुछ नहीं है इसमें, आपको जोड़ना घटाना है। और देख लीजिए ये पूरा का पूरा चार्ट होगा आपके पास में। ये देखिए नई दिल्ली से आपको प्रस्थान कर रही है गाड़ी, यहाँ से चल रही है और यहाँ पर पहुंच रही है, तो ये आपका समय दिया गया है। अगर आप ये समय देखेंगे, चौथा ऑप्शन जो हमारा है नागपुर से चेन्नई की जो यात्रा का समय है वो पंद्रह घंटा दस मिनट निकल कर चला आएगा।
चलिए, कहाँ पर है आपका नागपुर, कहाँ पर से आपका चेन्नई, उसको भी देख लेते हैं। देखिए, नागपुर यहाँ से छूटती है, चेन्नई यहाँ पर पहुँचती है। इन दोनों के बीच में अगर आप देखेंगे तो आप देख पाएँगे कि कितना मिनट का अंतर आएगा, पंद्रह मिनट दस मिनट, पंद्रह घंटे दस मिनट का अंतर आएगा, जो कि भी सही है। बाकी सभी आप देखेंगे मिलाएँगे तो सब गलत, आप सबको आप गलत पाएँगे। चौवालीस नंबर पर इसने चाल पचास में से एक पूर्ण संख्या जोड़ी जाती है और फिर वही संख्या पचास से घटा दी जाती है। प्राप्त हुई संख्या दोनों का आपको जोड़ बताना है, दोनों संख्याओं को जोड़। देखिए पचास में कोई संख्या आप जोड़ रहे हैं तो अगर आप अनुमानता जोड़ेंगे ऑप्शन के हिसाब से तो 25 जोड़िए। 25 जो हमारी एक पूर्ण संख्या, जो कि कह रहा है पूर्ण संख्या है, तो 25 जो होता है 5 का स्क्वायर होता है, इसलिए पूर्ण संख्या है। तो ये देख सकते हैं पच्चीस, पचास में हम क्या करें, 25 जोड़ ले रहे हैं, ठीक है। फिर वही संख्या 50 में से घटा लेनी है। अभी ये बन गया 75, ठीक है। अब यही संख्या 25 को घटा दीजिए 50 में, तो ये बन जाएगा आपका 25 बन जाएगा। इन दोनों का योग कर लेना, 75 25 का योग कर लीजिए, 100 आ जाएगा, ठीक है। बिल्कुल सिंपल सवाल था, थोड़ा सा आपको दिमाग को भ्रमित किया था। 50 में से पूर्णता संख्या जोड़ेंगे तो 75 बन जाएगी, 25 जोड़ेंगे और 50 में से 25 घटा देंगे तो 25 आ जाएगा, ये आपका 100 आ जाएगा। टोटल योग आपसे पूछा गया था। पैंतालीस नंबर, एक दुकानदार पाँच दशमलव तीन के जी बादाम, इक्कीस सौ ग्राम और दो दशमलव दो के जी काजू मिलाता है और बराबर बराबर दो दर्जन पैकेटों में बना दिया है, तो प्रत्येक आपका प्रत्येक पैकेट का आपको भार बताना है। चलिए इसको तो क्या करना है आपको, सीधे सीधे क्या करना है, किलोग्राम को ग्राम में बदल लेना है। पहला वाला आपको कितना बनेगा, इतना ग्राम बनेगा, क्योंकि दशमलव को हटाएँगे तो इतना बन जाएगा। इक्कीस सौ ग्राम तो पहले ही दिया गया है। उसके बाद दो दशमलव दो के जी इसको ग्राम बनाएँगे तो ये बाईस सौ ग्राम बन जाएगा। इन सभी को जोड़ लीजिए, तीनों को, तीनों को आप जोड़ लेंगे कितना आ जाएगा, छियानवे सौ आ जाएगा, ये आपका ग्राम में आ जाएगा। और इस इस मिश्रण को बराबर बराबर दो दर्जन पैकेटों में बांटना है, मतलब कि दो दर्जन, एक दर्जन में बारह, दो दर्जन में चौबीस, तो चौबीस चौके छियानवे, चार सौ आ जाएगा इसका आंसर। हर पैकेट का भार जो होगा वो चार सौ होगा। हम आपको सिंपल वे में समझाने का प्रयास करें, सभी लोग समझ जाएँगे और आप लोग इन सभी प्रश्नों को लगाकर भी आए होंगे। छियालीस नंबर क्वेश्चन है, एक बीकर में तीन बटे सात भाग में पानी है, बीकर को ऊपर तक पानी से भरने के लिए 16 लीटर पानी की आवश्यकता है, बीकर की धारिता आपको बतानी है। देखिए बीकर तीन बटे सात पानी से भरा पानी, पानी है और जो बीकर को ऊपर तक भरने में 16 लीटर पानी लग रहा है, मतलब कि चार बटे सात भाग अभी खाली है, उसको भरने में 16 लीटर लग रहा है, तो चार चौको सोलह, सत चौक अट्ठाईस, पूरा बीकर हमारा क्या है, अट्ठाईस लीटर का होगा। समझ चुके हैं आप। देखिए चार बटे सात बराबर कर देना है सोलह के, तो चार चौको सोलह, सत चौक अट्ठाईस, आपका पूरा का पूरा बीकर जो हमारा होगा अट्ठाईस लीटर का होगा। सैंतालीस नंबर क्वेश्चन, काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है, आरोही अवरोही क्रम में लिखना है, मतलब कि बड़े से छोटे क्रम में लिखना है। देखिए यहाँ पर सिंपल से देखने मिल रहा है तीस हमारा बड़ा है और उसके बाद 3.5 हमारा इससे बड़ा होगा, इससे छोटा होगा। यहाँ पर आप इन दोनों में कंफ्यूज हो गए एग्जाम में। देखिए यहाँ पर पाँच पॉइंट जीरो फाइव फाइव लिखा हुआ है, तो ये बड़ा होगा इससे, क्योंकि अगर आप इसके, इसके आगे लगाएँगे ना, ये, ये बन जाएगा, ये जी तीस चौथे नंबर वाला, ये आपका प्राप्त होगा। तो ये तो इससे छोटा ही होगा ना, इसके बाद दो तीन दशमलव वाला वो छोटा होगा, इसके बाद आपका ये छोटा होगा। तो ये हमारा सही ऑप्शन है, चौथा ऑप्शन है, आप लोग करिएगा, आपको यही ऑप्शन प्राप्त होगा। कुछ लोगों ने, बहुत लोगों ने इसको गलती करके आए हैं, तो आप लोग करके आए होंगे तो सही आपने किया होगा। चलिए एक और क्वेश्चन, काफी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन थे, लेकिन मैं ज्यादातर आपको आंसर सही देने का प्रयास कर रहा हूं। मैं कौन सी संख्या हूं आपको पहचानना है। मैं दो अंकों की सम संख्या हूं, तीन चार छह सर्वगुणक है और मेरे कुल नौ गुणनखंड है। चलिए चार ऑप्शन दिए गए, चारों को आपको सेटिस्फाइड कराना है। छप्पन को आप यहाँ पर देखेंगे, छाछंग छत्तीस, छह सते बयालीस, छह अड़तालीस, छह का चौवन, चौवन तक जा रहा है, छप्पन तक हमारा छह का छह का जो गुणज तो पहुंच ही नहीं रहा, तो छप्पन नहीं हो सकती है। आप देखते हैं अड़तालीस, देखिए अड़तालीस हमारे तीन से भी कट जा रही है और चार से भी कट जा रही है और छह से भी कट जा रही है, तो छाछंग छत्तीस, छह सते बयालीस, छह आठ अड़तालीस आपका, तो हमारा अड़तालीस जो है छह से भी कट जा रहा है, तीन से चार से, अड़तालीस के होने की संभावनाएं बढ़ती हुई है। चलिए इसके क्या कह रहा है, नौ गुणनखंड है और दो अंकों की सम संख्या तो है ही है, इसके कितने गुणनखंड होंगे? चलिए इसको हम लोग देखते हैं इसके कितने गुणनखंड हैं। गुणनखंडों की बात करेंगे तो पहले आप एक को ले लीजिए, दूसरा अड़तालीस को ले लीजिए, ये तो दो गुणनखंड तो हमेशा होते हैं किसी भी संख्या के। तीसरा चलिए पूरे आपको नौ गिना देते हैं। तीसरा होगा हमारा तीन, चार और छः, आठ, बारह, सोलह और चौबीस। देख सकते हैं चार चार आठ एक नौ, टोटल आपके नौ गुणनखंड हो गए। इन सभी संख्याओं से आपका अड़तालीस अड़तालीस आपका कटेगा। यही चीज आपसे कही जा रही है, बिल्कुल सिंपल वे में आपको समझा रहा हूं। उनचास नंबर क्वेश्चन है, आशा घर के खर्च में से कुछ रकम बचा करके एक मोबाइल फोन खरीदना चाहती है। प्रत्येक सप्ताह वह सोमवार को पचास, बुधवार को सौ और शुक्रवार को अस्सी रुपए बचाती है, रविवार को साठ रुपए खर्च कर देती है। पहले देखते हैं बचा कितना पाती है। पचास सौ डेढ़ सौ हो गए और आपका जो है अस्सी, यहाँ पर देखिए सौ पचास ये बचाती है और बुधवार को ये आपका डेढ़ सौ हो गया। डेढ़ सौ में से अस्सी आप जोड़ देंगे तो आपको प्राप्त हो जाएगा दो सौ तीस। दो सौ तीस तो बचाती है और साठ आपका खर्च कर देती है, मतलब कि एक सौ सत्तर रुपये आपके इसके एक सप्ताह में बन रहे हैं। ठीक है, एक सौ सत्तर रुपये इसके बचते हैं क्योंकि खर्च भी कर देती है, खर्च करने के बाद एक सौ सत्तर रुपये बचते हैं। अब इसके इसको चाहिए कितना, उनसठ पचास रुपए का मोबाइल खरीदना है तो कितने सप्ताह के उनसठ पचास में से आप भाग दे दीजिए, सिंपल सा है, उनसठ पचास में से भाग दीजिए एक सौ सत्तर का, कितने सप्ताह निकल कर आएंगे, सिंपल सा है, इसको भाग दीजिए। इसका सही ऑप्शन मैं आपको बता देता हूँ, पैंतीस निकल कर आएंगे इसको, डी ऑप्शन सही है, भाग देकर आप लोग देखिएगा पैंतीस सही ऑप्शन है इसका। चलिए एक बहुत ही आ गया आपका बहुत बढ़िया सवाल आया आपके पास में, किन अक्षरों की क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर सममिति दोनों की रेखाएं। देखिए इस प्रश्नों को मैंने देखा है कि जो हमारे पास लागे आपके जो लड़के पेपर भेजे हैं ज़्यादातर लोग इसको सही करके आए एक को, जो कि बिल्कुल गलत है। यहाँ पर देखिए क्या कहा गया है कि आपको इन अक्षरों में क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर सममिति दोनों की रेखाएं, और इंग्लिश में पढ़िए एक बार, horizontal and vertical lines of the symmetry. चलिए हमको जिसका सही ऑप्शन आपका एक्स है। देखिए एक्स किस प्रकार से सही है, देखिए एक्स को इस प्रकार से लिखेंगे, अब कह रहा है इसकी क्षैतिज रेखा खींचिए। क्षैतिज रेखा हमारी ये वाली रेखा होगी। क्षैतिज रेखा के ऊपर की आकृति आप देख रहे हैं, ये वाली और ये वाली, दोनों जो हमारी है सिमेट्री को दर्शा रही है। देख रहे हैं दोनों तरफ़ एक ही चीज दिखाई दे रही है। अब क्या कह रहा है कि आपका हमने क्षैतिज देख ली, अब इसका आप देखते हैं ऊर्ध्वाधर, ये आपका ऊर्ध्वाधर है, वर्टि, वर्टिकल लाइन आपका कहते हैं, लॉन्गिट्यूडनल लाइन कह सकते हैं इसको। तो यहाँ पर आप vertical line, sorry vertical line होगी। तो यहाँ पर आप देखेंगे इसमें भी आपको सिमेट्री नजर आएगी, इसमें भी आपको सिमेट्री, दोनों तरफ आपको एक ही जैसा दिखेगा। आपसे ये पूछना चाह रहा था, आपसे ये नहीं पूछना चाह रहा था कि आप हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल लाइन से क्या बना सकते हैं। आपसे ये पूछा जा रहा था कि सिमेट्री कौन सी, सिमेट्री कौन बना रहा है, सिमेट्री हमारा एक्स बनाएगा। चलिए बहुत बढ़िया क्वेश्चन था, कुछ लोग कंफ्यूज हो गए हैं, बहुत से लोगों का क्वेश्चन ये गलत हो गया है। ये देखिए एक आपसे बाइनरी डिजिट आपसे पूछी गई थी, तो इसका आंसर 27 है। 27 को कैसे निकालते हैं, सबसे पहले दो से भाग देते हैं और, और जितना आपको यहाँ पर शेष बचता जाता है इधर आपका लिखते जाते हैं। तो ये आपका ये सही ऑप्शन जो हमारा है 27 है। ये आप गणित का जब बाइनरी डिजिट पढ़ेंगे तब आपको सही समझ में आएगा, इसका 27 आंसर बिल्कुल सही है। बावन नंबर प्रश्न है, एक वर्ग की भुजा 10 सेंटीमीटर है, यदि वर्ग की भुजा दुगनी कर दी जाए तो नया परिमाप कितना गुना हो जाएगा। वर्ग की भुजा 10 है तो जो हमारा परिमाप होगा पहले वो 40 होगा, अब दुगना कर दिया जा रहा है तो परिमाप आपका दो गुना हो जाएगा। सिंपल सा है, इसमें कुछ आपको सोचने का नहीं है, ये 80 आपका परिमाप हो जाएगा तो दुगना हो जाएगा। तो इसको सभी लोगों को सिंपल लगा होगा। चलिए एक और संख्या आ गई है, बहत्तर अट्ठाईस छत्तीस मल्टीप्लाई चार, और आगे क्या, क्या भरेंगे, देखिए छत्तीस दूना बहत्तर होता है, दो यहाँ पर एक्स्ट्रा बचा है और 28 आपका इधर बचा है, तो इधर 14 आपका भरा जाएगा। और 14 क्या क्या हो सकता है, सात का गुणज तो है ही, अभाज्य संख्या नहीं है, 10 से कम नहीं है, ये दोनों गलत हो गए हैं। एक सम संख्या है बिल्कुल है, छप्पन का गुणनखंड, छप्पन का गुणनखंड है तो छप्पन का गुणनखंड है, चौदह दूनी अट्ठाईस, चौदह बाई चौदह चौको छप्पन होता है, तो ये तीन ऑप्शन सही है, ए सही है, डी सही है, ई सही है। कहाँ पर मिल रहा है, A D E, A D E कहाँ पर आपको मिल रहा है, ये दूसरा ऑप्शन आपको मिल रहा है, तो यही आपका सही होगा। ध्यान देंगे तो सारे आपके सवाल आपके एग्जाम में सही हो जाएँगे। चौवन नंबर है कि क्लास तीन में एक बटे चार की संकल्पना को समझाने के लिए उचित अनुक्रम आपको बताना है। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, सामपट पे लिखना, उसे चतुर्थांशों में बांटना, फिर आपको चित्र को प्रदर्शित करना। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, सामपट में लिखना पड़ेगा, उसके बाद जो है चतुर्थांशों को प्रदर्शित करने वाले चित्र दिखाना पड़ेगा, फिर ठोस पदार्थ को लेकर उसको करना पड़ेगा। इसका सही ऑप्शन जो हमारा होगा ए सी बी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा पचपन नंबर क्वेश्चन है, क्लास तीन के छात्र 16 मल्टीप्लाई 25 का गुणनफल इस प्रकार से करता है। देखिए इस प्रकार से कर रहा है, कभी वो इसको इधर कर दे रहा है, कभी वो इसको इधर कर दे रहा है, देख रहे हैं, कभी वो इसमें गुणा कर दे रहा है, कभी वो इसमें गुणा कर दे रहा है। तो ये लेकिन आंसर आपको सेम ही प्राप्त होगा, आंसर आपको गलत नहीं प्राप्त होगा। वो कौन सा नियम का प्रयोग कर रहा है, तो वो वितरण का नियम का प्रयोग कर रहा है। जब आप इधर उधर करके वही सेम आंसर प्राप्त करते हैं तो आप कौन सा नियम लगाते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन लॉ लगाते हैं, जो कि हमारा आपका सही ऑप्शन होगा।
छप्पन नंबर है, समावेशित विद्यालय में आप अपनी कक्षा के दृष्टिबाधित छात्रों की आवश्यकताओं का कैसे पूरा करेंगे? इसका सिंपल सा है, ये वाला है, शिक्षण अधिगम की वैकल्पिक प्रणालियों का और साधनों का उपयोग करके आप अपने समावेशित कक्षा में जो आपके जैसे दिव्यांग छात्र हैं जो कान से सुन नहीं पाते, दृष्टिबाधित हैं, उनके लिए आपको कम से कम क्या करना पड़ेगा, वैकल्पिक प्रमाण आपको प्रणालियों की खोज करनी पड़ेगी और साधनों का खोज करना पड़ेगा। ये आपका बिल्कुल सही है। सत्तावन नंबर की बात करते हैं, संख्या, संख्यांक और संख्या का आपके विषय दिया गया है, दो चीजें दी गई, संख्यांक और संख्या के बारे में आपसे पूछा गया। ए और बी कहा गया है, इनको पढ़िएगा, दोनों के दोनों आपके सही हैं, ए और बी दोनों आपके सही होंगे। तो संख्यांक का एक प्रतीक है जिसे संख्या का प्रदर्शित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, और बी ऑप्शन एक संख्या को विभिन्न संख्याओं द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है, दोनों इसके सही है, शुद्ध है दोनों। अट्ठावन नंबर है, कौन सा गणितीय प्रक्रम नहीं है? तो ये कंठस्थ करना जो हमारा है ना, वो गणितीय प्रक्रम नहीं है। गणित में कंठस्थ नहीं किया जाता, गणित में प्रैक्टिस की जाती है। ये तीनों आपके जो है विजुअलाइजेशन भी है और आपका आकलन करना और पक्षांतरण करना बिल्कुल सभी है। अगला हमारा लास्ट आपका उनसठ नंबर क्वेश्चन है, अभी लास्ट नहीं है। यहाँ पर आपसे कहा गया प्रारंभिक संख्या परिकल्पना किससे संबंधित नहीं है। चार ऑप्शन दिए गए हैं। देखिए, मापन, वर्गीकरण, वर्ग समावेश से संबंधित, संरक्षण कुछ नहीं होता है। प्रारंभिक संख्या का संकल्पना में संरक्षण, कंजर्वेशन कुछ नहीं होता है, यही आपका संबंधित नहीं है, ए ऑप्शन आपका। चलिए आज का लास्ट क्वेश्चन होगा और ये काफी बड़ा सवाल है, इसको पढ़ना पड़ेगा आपको। एक टोकरी में पंद्रह संतरे हैं और दूसरी टोकरी में सत्रह संतरे हैं, सब मिलाकर कितने संतरे हैं? तो ये जोड़ आपसे पूछा गया, पंद्रह सत्रह जोड़ लीजिएगा। इसके बाद बी में कहा गया है निन्यानवे पचास रुपए के मोबाइल फोन की कीमत में बढ़ोतरी कर दी गई है, तीन सौ पचहत्तर रुपए की वृद्धि हो गई है नई कीमत। इन दोनों को भी जोड़ लेना है। आपसे ये कहा जा रहा है कि दोनों जोड़ में फर्क क्या है। दोनों जोड़ में ये फर्क है कि पहला वाला जो जोड़ आपका योग है ना, वो समुच्चय संकल्पना को दर्शाता है। आप देख रहे हैं समुच्चय क्यों हो रहा है, क्योंकि आप देख रहे हैं यहाँ पर पंद्रह संतरे अलग प्रकार के हैं, सत्रह संतरे आपके अलग प्रकार के, दोनों को जोड़ रहे हैं, समुच्चय कर रहे हैं, तो ये हमारा समुच्चय प्रकार का होगा, ए वाला जो योग है, और बी वाला योग जो है आपका संवर्धन संवर्धन संरचना के आधारित प्रदर्शित करता है, तो ये आपका ऑप्शन सही होगा। ये हमारे 30 क्वेश्चन आपको टोटल हमने 30 से लेकर 60 तक हल करा दिए हैं। मैथ के क्वेश्चन थे। सीटेट 2019 आपका प्राथमिक लेवल का पेपर आपका सुबह के मीटिंग जो हुआ था, हमने काफ़ी प्रयास किया, आपको 99% सही देने का प्रयास किया है। अगर फिर भी आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में बेहिचक कहिएगा। अगर आपको आता हो तो आप लोग एक्सप्लेन करके सही से आंसर बताने का प्रयास कीजिएगा, ताकि सभी लोग जान सके कि आप क्या कहना चाह रहे हैं। चलिए नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर से मिलते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का।